हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों इतिहास जैसे बल्कि सब्जेक्ट को लेकर upsc का एग्ज़ाम क्लियर करना और क्लियर ही नहीं करना बल्कि हिंदी माध्यम से इतिहास में अच्छा नंबर ला के अच्छी रैंक प्राप्त करना जो है कि अपने आप में ही एक साध्य काम माना जाता है। और जिसको कर दिखाया है हमारे Girdhari Lal Meena जी, जी ने, और जैसे उनके जैसे कर्मठ पुरुष ने, जिन्होंने 2020 के एग्ज़ाम में तीन सौ सत्तासी रैंक हासिल की हिंदी माध्यम से इतिहास जैसे वैकल्पिक विषय को लेकर। और केवल क्लियर ही नहीं किया बल्कि इतिहास जैसे ऑप्शनल सब्जेक्ट में 250 प्लस नंबर लाए। लगभग इनका वैकल्पिक विषय इतिहास में 260 नंबर है और जीएस के पेपर में भी इन्होंने बहुत ही अच्छा स्कोर किया हुआ है। जीएस सेकेंड पेपर में इनका 100 प्लस नंबर और history optional में 250 प्लस नंबर और एसए में भी इनका बहुत ही अच्छा नंबर हुआ है। और इस तरह से जो है कि उन्होंने 2020 का upsc का एग्ज़ाम क्लियर किया। अगर इनकी कॉपी की अगर हम बात करें तो इनकी कॉपी को जब आप देखेंगे तो इन्होंने इतिहास जैसे सब्जेक्ट में मैप डायग्राम का कैसे प्रयोग किया और अपने उत्तर में मैप को कैसे इन्होंने सम्मिलित किया हुआ है, ये आप जान पाएंगे। तो आज हम इस वीडियो में यही डिस्कस करेंगे कि इन्होंने अपने उत्तर में इतिहास जैसे सब्जेक्ट में मैप को कैसे सम्मिलित किया और कैसे इसको उत्तर में जो है कि दिखाया, स्थानों को कैसे चिन्हित किया, अगर कोई स्थान पूछा जाता है तो उसको मैप में कैसे दर्शाया और उसके उत्तर को उसी मैप के नीचे कैसे इन्होंने लिखा हुआ है। तो इस वीडियो में हम उनकी मार्कशीट को देखेंगे, उनके history optional के कॉपी को देखेंगे और जानेंगे कि कैसे history optional में उत्तर लिखें तो इनके जैसा नंबर भी हम भी प्राप्त कर सकें और अच्छी रैंक ला सकें। तो ठीक है, तो शुरू करते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम Girdhari Lal Meena जी की जो है कि उनके बारे में बात करते हैं। और इस बार उनकी जो है कि रिटर्न में उनका टोटल नंबर था सात सौ चौहत्तर नंबर, सेवन सेवन फोर रिटर्न में था। और पर्सनालिटी टेस्ट में उन्होंने 160 नंबर गेन किया और इस तरह से जो है कि उनका फाइनल जो है नंबर बना 934 नंबर फाइनल बना। और इस तरह से उन्होंने इस बार 387 अर्थात तीन सौ सत्तासीवीं रैंक हासिल की Girdhari Lal Meena. जी हाँ, हम Girdhari Lal Meena जी के बारे में बात कर रहे हैं। उन्होंने इस बार जो है तीन सौ सत्तासी रैंक हासिल की। इस तरह से उन्होंने UPSC 2020 का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया। और अब हम उनके जो है कि मार्कशीट के बारे में बात करेंगे, जिनका history optional था और history optional में उन्होंने कितना नंबर पाया और थोड़ा बहुत जीएस को देखेंगे। तो ठीक है, अब हम उनके जो है कि मार्कशीट को शुरू करते हैं।
ठीक है, तो शुरू करते हैं हम। Girdhari Lal Meena जी की ये मार्कशीट है और इनका history optional रहा है। history optional के जैसा कि आप देख रहे होंगे फर्स्ट पेपर में जो है history optional के फर्स्ट पेपर में 128 नंबर इन्होंने गेन किया और सेकंड में एक सौ उनतीस नंबर गेन किया। और इनका एसए में भी बहुत ही अच्छा नंबर रहा, स्कोर रहा है, एक सौ सैंतालीस नंबर एसए में रहा। और थर्ड पेपर में भी जो है कि इनका बहुत अच्छा नंबर रहा है। तो इस तरह से जो है इन्होंने अपना एग्ज़ाम दिया UPSC 2020 का। और हिस्ट्री में बहुत ही अच्छा नंबर ऑप्शनल में इनका आया हुआ है। अगर टोटल मिला दे तो 260 नंबर लगभग जो है कि इन्होंने ऑप्शनल में गेन किया हुआ है, 260 नंबर। और थर्ड पेपर में इनका बहुत ही अच्छा स्कोर है, 103 नंबर, आ, मतलब जीएस सेकेंड पेपर में। और हिस्ट्री में एसए में इनका जो है कि एक सौ सैंतालीस नंबर और इस तरह से जो है कि 934 नंबर इनका बना फाइनल। और पीटी में भी इन्होंने जो है कि बहुत ही अच्छा नंबर पाया हुआ है, 160 नंबर। तो ऑप्शनल में बहुत अच्छा नंबर 260 नंबर ऑप्शनल में इनको मिला। तो आइए अब हम इनकी जो है कि history optional की कॉपी को देखते हैं कि history optional को इन्होंने आ, किस प्रकार लिया और आए हुए क्वेश्चंस को उसमें जो है कि कैसे हल किया। ठीक है, तो शुरू करते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। इतिहास वैकल्पिक विषय इनका जो है था और आइए अब हम देखते हैं कि इन्होंने कैसे इसको लिखा। तो जैसे अगर एक क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो आपको दिए गए मानचित्र पर अंकित निम्नलिखित स्थानों की पहचान कीजिए एवं अपनी प्रश्न सह उत्तर पुस्तिका में उनमें से प्रत्येक पर लगभग तीस शब्दों में जो है कि संक्षिप्त टिप्पणी लिखने के लिए जो है कि आया हुआ है। जैसे कि एक महापाषाणिक स्थल, तो इन्होंने एक महापाषाणिक स्थल के बारे में बताया है और उसको लिखा है। एक हिंदू धार्मिक केंद्र, फिर इसी तरह से एक शिलालेख स्थल विदिशा, तो विदिशा को लिख के और इन्होंने जो है कि पॉइंटर फॉर्म में जो है कि विदिशा को बताया हुआ है कि वर्तमान में विदिशा मध्य प्रदेश में अवस्थित है। यहाँ से मौर्योत्तर कालीन एक शुंग वंश का अभिलेख मिला है। विदिशा का शिलालेख इत्यादि इत्यादि जो है कि विदिशा आगे विकास नम्र पाषाण स्थल के रूप में हुआ इस तरह से। फिर एक गुहालेख स्थल तो चंद्रुनुगढ़, इस तरह से इन्होंने वर्तमान में पश्चिम बंगाल में आ, जो है कि यह स्थित है और यहाँ से मूर्तियाँ निर्मित करने का साक्ष्य मिला है। इस तरह से इसको जो है कि इन्होंने लिखा। फिर एक वैष्णव स्थल एहोल, इसको इन्होंने लिखा है। फिर एक नवपाषाणकालीन स्थल तो हुल्लूर, इस तरह से इसको फिर इन्होंने डिस्क्राइब किया। अब एक इनका क्वेश्चन हम लेके देखते हैं कि कैसे इन्होंने क्वेश्चन को टैकल किया। तो Girdhari Lal Meena जी हैं और राइटिंग भी इनकी जो है कि अच्छी है।
अब हम एक प्रश्न को देखते हैं इनके कि कैसे, हाँ आइए देखते हैं। मध्य गंगेय घाटी के राजनीतिक आर्थिक शक्ति के केंद्र के रूप में उभरने के कारणों की समीक्षा कीजिए। मध्य गंगेय घाटी के या गंगा घाटी के राजनीतिक आर्थिक शक्ति के केंद्र के रूप में उभरने के कारणों की समीक्षा कीजिए। तो इसको देखिए कैसे लिखा है इन्होंने। हड़प्पा सभ्यता वैदिक युग के पतन के पश्चात शक्ति का केंद्र मध्य गंगा गंगीय घाटी की तरफ विस्तारित हुआ, जिसके कई कारण थे। इन कारणों से इन क्षेत्रों में महाजनपदों व मगध साम्राज्य का उद्भव हुआ। अब पहले को पैराग्राफ से ही इनको इन्होंने क्वेश्चन को डिस्क्राइब कर दिया, ठीक है, कि ये जो है कि मध्य गंगे घाटी का राजनीतिक और आर्थिक शक्ति केंद्र के रूप में यह क्यों उभरा, तो अपने पहले पैरा से ही इन्होंने बता दिया। फिर देखिए इन्होंने बताया हुआ है कि मध्य गंगा घाटी जो है कि कहाँ पे जो है कि प्रदर्शित होगी, तो ये मैप बता बना के जो है कि इन्होंने चेंदी, कौशाम्बी, राजगिरी, अंग, वज्जी, कोसल जो है कि मैप बना के, डायग्राम बना के इन्होंने बताया हुआ है। फिर इसी तरह से इन्होंने बताया कारण, मतलब क्यों विस्तृत हुआ जो है कि मध्य गंगे घाटी जो है कि राजनीतिक और आर्थिक शक्ति का केंद्र बना क्यों, तो कारण बताया इन्होंने कि यह क्षेत्र नदियों की स्थिति से युक्त था, इस कारण परिवहन के साथ साथ सिंचाई के साधनों का भी विकास हुआ, ठीक है। फिर दूसरा बताते हैं कि साथ ही विशाल जंगलों के कारण हाथियों की विद्यमानता थी, इस कारण सैन्य गतिशीलता को बढ़ावा मिला। तीसरा बताते हैं यह क्षेत्र लोहे की स्थिति से युक्त था, इस कारण कृषि में इसका प्रयोग हुआ, तो हाथियों का निर्माण कर साम्राज्य का विस्तार किया गया, ठीक है, हथियारों का निर्माण कर, ठीक है। तो इस तरह से फिर फोर्थ पॉइंट में आते हैं, तो इस क्षेत्र में जो है कि कल कलों या के कारण साम्राज्य को प्राकृतिक सुरक्षा प्राप्त हुई, ठीक है, किलों के कारण। तो किले इस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा थे, तो शासकों के द्वारा भी इस क्षेत्र के साम्राज्य के रूप में उदय में सहयोग दिया गया था। हर्ष वंश के शासकों के द्वारा विवाह, कूटनीति, संधि प्रणाली व युद्धों के माध्यम से विस्तार किया गया। तो पॉइंटर फॉर्म में इन्होंने छोटे-छोटे रूप में जो है कि पैरा में लिखा हुआ है और इस तरह से जो है कि इन्होंने बताया। फिर निष्कर्ष विद्या के निष्कर्षतः मध्य गंगा घाटी की राजनीतिक आर्थिक शक्ति के केंद्र के रूप में उभरने में भौगोलिक स्थिति, शासकों की भूमिका तथा साम्राज्यिक दशा प्रभावी है। इस तरह से इन्होंने इसको निष्कर्ष डाला हुआ है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, वाकाटकों की उत्पत्ति तथा गुप्त शासकों के साथ उनके संबंधों की चर्चा कीजिए। Discuss the origin of Vakataka and their relationship with Gupta's ruler. तो इस तरह से इन्होंने गुप्ता रूलर मौर्य का मौर्योत्तर काल के पश्चात पश्चिमी तथा उत्तर भारत में वाकाटकों तथा गुप्त शासकों का उदय हुआ। इन्होंने बताया कि वाकाटक और गुप्त शासक का उदय कहाँ और कैसे हुआ।
ठीक है, फिर स्रोत बताया हुआ है कि कहाँ कहाँ से, तो साहित्यिक इसके स्रोत प्राप्त कहाँ से होते हैं, तो स्रोत में साहित्यिक कालिदास, ठीक है, फाह्यान, फिर अब पुरातात्विक में सिक्के, चंद्रगुप्त द्वितीय का अभिलेख, फिर मोहर इत्यादि के माध्यम से यह पता चलता है। फिर वाकाटकों के उदय के लिए देसी व विदेशी मतों का प्रयोग किया जाता था और वाकाटक द्वारा भारत के पश्चिमी भाग में सत्ता की स्थापना की गई तथा गुप्तों के साथ संबंधों का निर्माण किया गया। वाकाटकों का उदय स्थानीय तत्वों ही स्थानीय तत्व रूप में माना जाता है। इन वर्गों के द्वारा ब्राह्मण धर्म को संरक्षण दिया गया तथा सिक्कों पर भी धर्म की आकृतियों को उकेरा गया। वाकाटकों द्वारा स्थानीय सामंत से आगे बढ़ते बढ़ते हुए शासक की स्थिति को प्राप्त किया गया। इनके द्वारा शकों तथा सातवाहनों को भी पराजित किया तथा गुप्तों के साथ संबंध निर्माण किया। अब इन्होंने सेकंड पैरा में वाकाटक की विशेषता बताई है उस संद में, और फिर उन्होंने देखिए मैप को डायग्राम बना के जो है कि दर्शाया हुआ है कि वाकाटक वंश कहाँ पे था और गुप्त शासन कहाँ पे था भारत में। तो मैप बहुत ही ज़रूरी है बनाना आप लोगों को, किसी भी एग्ज़ाम में या कोई भी ऑप्शनल है या जीएस है, जहाँ मैप की ज़रूरत हो वहाँ मैप डायग्राम तुरंत डालिए, ठीक है। फिर वाकाटक गुप्त वाकाटक संबंध, तो इसको पॉइंटर फॉर्म में इन्होंने बताया क्रम वाइज नंबर डाल के कि पहला चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा वाकाटकों के साथ वैवाहिक संबंधों का निर्माण किया तथा पुत्री का विवाह यहाँ के शासक रुद्र सिंह द्वितीय के साथ किया गया। तो इस तरह से इन्होंने जो है कि उसको बताया हुआ है। फिर गुप्तों तथा वाकाटकों द्वारा मिलकर शकों को पराजित किया गया तथा इनके साम्राज्य का विस्तार हुआ। फिर आगे लिखते हैं कि गुप्तों द्वारा वाकाटक क्षेत्र की स्थिति स्थिति से लाभ होने के लिए संबंधों का निर्माण किया। तो इस तरह से जो है कि इन्होंने पॉइंटर फॉर्म में गुप्त साम्राज्य और वाकाटकों के बारे में लिखा और निष्कर्ष जरूर इन्होंने डाला हुआ है। तो निष्कर्षतः वाकाटकों की स्थानीय तत्वों से उत्पत्ति हुई तथा उनके द्वारा गुप्तों के साथ आवश्यकता बाधित संबंधों का निर्माण किया गया, ठीक है, आवश्यकता आधारित संबंधों का निर्माण, ठीक है। तो ये हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे कि 200 ईसा पूर्व से 300 ईस्वी के मध्य देसी व्यापार की स्थिति को स्पष्ट कीजिए तथा व्यापार में धर्म की भूमिका पर प्रकाश डालिए। तो मौर्योत्तर काल में आंतरिक तो व्यापार के लिए आचार डायग्राम इन्होंने देखिए फिर बनाया, तक्षशिला, उत्तरायण, मरु, उज्जैन, ठीक है। तो इस तरह से व्यापार फिर पॉइंटर फॉर्म में इसको लिखा हुआ है इन्होंने। तो ये थी Girdhari Lal Meena जी की कॉपी थी, ठीक है। और आप लोग कहेंगे तो इस पर डिस्कस किया जाएगा, ठीक है।